गुड मॉर्निंग, राधे राधे आप सभी को। स्वागत है आप सभी का इस क्लास में। तो रस हम लोग देख रहे थे, रस पे एक क्लास हो गया है, दूसरी क्लास है ये। तो इस क्लास में हमें रस के भेद देखने हैं, ठीक। तो रस के भेद में हम सबसे पहले देखेंगे श्रृंगार रस को। श्रृंगार शब्द श्रृंग और आर, तो ध्यान देना है, श्रृंग प्लस आर जब मिला है तो श्रृंगार बना है। इन दो शब्दों के योग से निर्मित है, जिसका अर्थ है कामोद्रेक की प्राप्ति या वृद्धि। तो श्रृंगार का अर्थ क्या है? कामोद्रेक की प्राप्ति या वृद्धि। आचार्य विश्वनाथ के कामदेव के उद्भेद अंकुरित होने को श्रृंग कहा है और उसकी उत्पत्ति का कारण है। लिखे हैं विश्वनाथ कि श्रृंग ही मन्मो मन्मथो भेदस्तदाग मन हेतुकः उत्तम प्रकृति प्रायो रस श्रृंगार इष्यते। तो साहित्य दर्पण में विश्वनाथ ने लिखा है। आचार्य भोजराज ने श्रृंगार प्रकाश की रचना करके, तो श्रृंगार प्रकाश की रचना किसने की? भोज ने। इसकी रचना करके उन्होंने यह सिद्ध करने की चेष्टा की है कि इसी से संपूर्ण रस निकलते हैं। वे इसे रसराज कहते हैं। तो आचार्य भोजराज ने श्रृंगार रस को रसराज कहा है और इनका मत सर्वमान्य भी है। रसराज किसे कहा जाता है? श्रृंगार रस को रसों का राजा कहा जाता है। उनके अनुसार श्रृंगार ही एकमात्र रस है और इत्यादि सभी भाव हैं। यह जो कहा जाता है कि विभाव अनुभाव व्यभिचारी के संयोग से स्थायी भाव ही रसत्व को प्राप्त होता है, सर्वथा असंगति है। विभाव एवं भाव के द्वारा आनंद के रूप में परिणत होकर अहंकार की रसत्व प्राप्त करता है और वही अहंकार ही श्रृंगार रस है। भोज श्रृंगार को ही चतुर्वर्ग का कारण कहा है। आचार्य भोजराज ने श्रृंगार रस को ही चतुर्वर्ग का कारण बताया है। नायक नायिका के परस्पर अनुराग का वर्णन श्रृंगार रस के अंतर्गत होता है। श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं, एक है संयोग श्रृंगार रस और दूसरा है वियोग। वियोग को विप्रलंभ काव्य भी श्रृंगार कहते हैं। ये दोनों यद्यपि परस्पर विरोधी भाव की अनुभूति कराते हैं, तथापि ये पुष्ट रति को ही करते हैं। अस्थाई भाव रति, आलंबन नायक नायिका, उद्दीपन मुख सौंदर्य, वसंत चांदनी रात आदि, आश्रय प्रेम शक्त, नायक या नायिका, अनुभाव आश्रय का प्रेम पूर्वक देखना।
कंप, रोमांच, कटाक्ष, मुस्कान आदि संचारी जुगुप्सा, मरण संचारी भाव को छोड़कर प्रायः से सभी। जैसे उदाहरण देखिए, संयोग श्रृंगार का उदाहरण आपको यहाँ पे देखने को मिलेगा। पूछा भी जाता है कौन सा इसमें रस है, तो आपको बताना है संयोग श्रृंगार। क्या है पंक्ति? चितवत चकित चहु दिसी सीता, कहाँ गए नृप किशोर मनचीता। लता ओट तब सखिन लखाए, श्यामल गौर किशोर सुहाए। थके नयन रघुपति छवि देखे, पल कनिहु परिहरि निमेषे। अधिक स्नेह देह भई भोरी, शरद शशि ही जनु चितव चकोरी। लोचन मग रामहि उरयानी, दिन है पलक कपाट सयानी। अर्थात यहाँ सीता का राम के प्रति जो प्रेम भाव है वही रति अस्थाई भाव है। राम और सीता यहाँ पे आलंबन विभाव हैं और जो लता हैं ये उद्दीपन विभाव हैं। देखना देह का पा, देह का भारी होना आदि अनुभाव है। हर्ष, उत्सुकता आदि संचारी भाव है। अतः यहाँ पूर्ण संयोग रस है। चितवत चकित चहुदिसी सीता, कहाँ गए नृप किशोर मनचीता में संयोग श्रृंगार रस है। अब आता है वियोग श्रृंगार रस। संयोग में प्रेम होगा, मिलन होगा, वियोग में आपका विरह वर्णन होता है। तो इसका उदाहरण देखिए। नैननि को तरसइये कहाँ लो, कहाँ लो हियो बिरहागी मिताइये। एक घड़ी न कहूँ कलपइये, कहाँ लगी प्राणन को कलपइये। आवे यही अब जी में विचार सखी, चली सौतिहूँ के गृह जइये। मान घटे ते कहाँ घटी हैं, जूपै प्राण पियारे को देखन पइये। यहाँ नायक तथा नायिका का पारस्परिक अनुराग रति अस्थायी भाव है। नायक तथा नायिका आलंबन विभाव है। नैनन को तरसाना, एक धरी को कल न पाना, सौत के घर चलने का आग्रह आदि अनुभाव है। देखने की उत्सुकता तथा उद्वेग संचारी भाव है। यह वियोग विरह के कारण है, अतः यहाँ पे पूर्ण वियोग श्रृंगार रस है। वियोग के दो मुख्य भेद होते हैं, मान और प्रवास। तो वियोग के मुख्य भेद दो होते हैं, मान और प्रवास। मान का अर्थ है रूठना। एक तो मान लीजिए कोई प्रेमी प्रेमिका से रूठ गया हो तो वहाँ वियोग है, और एक है प्रवास। तो मान का अर्थ है रूठना। जन नायिका नायक से रूठती है तो मान होता है। और इसके दो भेद होते हैं, प्रणय मान और ईर्ष्या मान।
और फिर दूसरा है प्रवास। तो प्रिय के परदेश जाने से उत्पन्न वियोग प्रवास कहा जाता है। यह काव्य में कई कारणों से होता है। तो हमने देखा श्रृंगार रस, श्रृंगार रस के दो भेद होते हैं, वियोग और संयोग। संयोग में मिलन होता है, प्रेम है, वियोग में विरह है। विरह किसके कारण है? तो एक तो रूठना के कारण है, मान के कारण, और एक प्रवास के कारण है। पति कहीं चला गया है तो वियोग हो रहा है, तो ये आपका वियोग और संयोग हो गया। अब आते हैं दूसरे रस पे, हास्य रस। हास्य रस देखेंगे। विकृत आकार, चेष्टा, वेश, वाणी आदि के वर्णन से हास्य रस की उत्पत्ति होती है। आचार्य भरत मुनि ने हास्य रस के मूल में विकृति का भाव माना है और इसे सभी रसों से अधिक सुखात्मक कहा है। आचार्य रुद्रट ने दूसरों के विकृत अंग, चेष्टा, वेश आदि से हास्य रस की उत्पत्ति बताई और उसे नीच स्त्री और बालक से संबद्ध माना है। अच्छा, ये नीच स्त्री और बालक से हास्य रस का संबंध बताते हैं विश्व रुद्रट। तो अब इस देखेंगे काव्यालंकार में रुद्रट बताए हैं कि हास्यो हास प्रकृति हासो विकृतांग वेश चेष्टाभ्य भवति परस्थाभ्य स च भूमना स्त्री नीच बलागतः। हास्य रस के विवेचन के क्रम में आचार्य अभिनव गुप्त का महत्वपूर्ण स्थान है। वे सभी रसों के आभास से हास्य रस की सिद्धि स्वीकार करते हैं। हास्य की उत्पत्ति न केवल श्रृंगार से अपितु शोक से भी मानते हैं। उनके अनुसार अबंधु शत्रु के प्रति शोक हास्य में परिणत हो जाता है। एवं यो यस्य न बंधुस्तच्छोके करुणोऽपि हास्य एवेति सर्वत्र योज्यम। अभिनव भारती में अभिनव गुप्त लिखे हैं। तो हास्य रस में स्थायी भाव क्या होता है? स्थायी भाव वहां पे हास होता है। आलंबन होता है विकृत वेश, खराब किसी की वेशभूषा, बिल्कुल अनूठा, विकृत चयन वाला व्यक्ति, विकृत वचन वाला व्यक्ति, जो बिल्कुल कुछ सब लोग बोल रहे हैं उल्टा, सीधा सीधा बोल रहे हैं, वो कुछ अलगे धड़े पे चल रहा है, फालतू की बकबक कर रहा है, तो हंसी आएगी उसके बात पे। तो वो, वो क्या है? आलंबन है। और स्थायी भाव तो हास्य है। उद्दीपन क्या है? उद्दीपन अनुपयुक्त वचन है, वेशभूषा है, अनुभाव है, मुंह का फैलना, आंखों का मीचना आदि। संचारी भाव है निद्रा, आलस्य, चपलता, अहिता आदि।
अब देखेंगे हास्य रस के हम उदाहरण। तो चलिए देखते हैं। उदाहरण है, विधि हरिसंग हर हिम के भवन ठाढ़े, कुंवर के लऊ को दिगंबर सुभेश के। कह बिहारी सजी पन्नग लंगोटी एक, आ जाने के मृजाद राज भवन विशेष के। तो ल गए गरुड़ बिलोकी सो भुजंग भाज्यो, शंभु सकुचाने हंसे साथी प्रभा पेखी के। ब्रह्मा हंसे रारी दे दे, विष्णु हंसे तारी दे दे, और नारी हंसे सारी दे दे दुल्हा देख देख के। तो यहाँ पे तो हंसी हंसी आ ही गया है, तो पहचाने जाएंगे कि हास्य रस है। फिर भी इसका अर्थ देख लेते हैं। बताया गया है कि शिव जी को नग्न देख के लोगों का हंसना हास्य अस्थायी भाव है, और शिव जी यहाँ क्या है, आलम्बन भी भाव हैं। तो जिनके कारण हमारे हृदय में स्थायी भाव, हास्य नामक अस्थायी भाव उत्पन्न होता है, वो आलम्बन होते हैं। तो शिव जी का विकृत भेष देख के क्या हो रहा है यहाँ पे, यहाँ पे आलम्बन, सबको हंसी आ रही है तो वो आलम्बन है यहाँ पे। और गरुड़ को देखकर लंगोटी बने सर्प का खिसकना उद्दीपन भी भाव है। अब सर्प उनका लंगोटी बना है तो गरुड़ को देख के लंगोटी बने सर्प का खिसकना क्या है। अब शिव जी का लंगोटी बना है सांप, तो जब सांप गरुड़ को देखता है तो डर जाता है, डर जाता है तो अब खिसक जाता है, तो खिसक जाता है तो सबको हंसी आ गई होगी। ठीक, तो नग्न महादेव को देखकर ब्रह्मा विष्णु आदि का ताली बजा बजा कर हंसना और नारियों का वस्त्र देकर हंसना अनुभाव है, और हर्ष चपलता आदि संचारी भाव है। भारतीय आचार्यों उत्तम मध्यम एवं निम्न श्रेणी के पुरुष स्त्रियों के आधार पे इसके छह भागों में विभक्त किया गया है। तो पहले तो तीन भाग हैं, तीन के फिर छह खंड किए गए हैं। पहला है उत्तम प्रकृति का हास्य जिसमें स्मित आता है, हंसी आता है। फिर मध्यम प्रकृति का है जिसमें विहसित आता है और उपहसित आता है। फिर निम्न प्रकृति का है जिसमें अपहसित आता है और अतिहसित आता है। अतिहसित क्या है, निम्न है, तो अतिहसित नहीं होना चाहिए। चलिए, तो हास्य रस के इन भेदों को आचार्य ने आत्मस्थ और परस्थ इन दो भेदों में विभक्त करके इसे बारह उपभेदों में रखा है। तो हमारा हास्य रस भी हो गया। अब हम देखेंगे करुण रस। क्या देखेंगे? करुण रस। भवभूति ने उत्तर रामचरितम में इसे संपूर्ण रसों का आधारभूत तत्व स्वीकार किया है।
भवभूति की रचना है उत्तर रामचरितम, तो उसमें करुण रस को संपूर्ण रसों का आधारभूत तत्व स्वीकार करते हैं वो, और उनका प्रख्यात पद भी है उत्तर रामचरितम के तृतीय अंक से, एको रसः करुण एव निमित्त भेदात् भिन्नः पृथक पृथगिवाश्यते विवर्तान आवर्त बुद्बुद तरंगमयान विकारान अभ्यो यथा सलिलमेव तु तत् समग्रम। अर्थात मुख्य रस एक ही है और वह करुण ही है। वह निमित्त की भिन्नता से कारणों के भेद से भिन्न भिन्न प्रकृति को प्राप्त होता है। करुण ही अस्थायी भावों की भिन्नता के कारण श्रृंगारादि रसों के रूप में अवतीर्ण होता है। इस विषय में उसकी तुलना जल से की जा सकती है। हवा के झोंकों के अंतर के कारण वही जल कभी आवर्त बन जाता है, कभी वही बुदबुद बन जाता है और कभी वह अंतराल तरंगों का रूप धारण करता है। वह सब जल ही जल होता है, परंतु निमित्त के कारण विभिन्न आकारों का धारण करता है। करुण रस की भी यही स्थिति होती है। शोक अस्थायी भाव से इसका संबंध जोड़ा जाता है और प्रियजन के वियोग से संबद्ध देहनाश, विभवनाश, साप से उत्पन्न क्लेश, देश निर्वासन तथा अनेकानेक संभावित विपत्तियों का आगमन विभाव के रूप में होता है। आचार्य धनंजय ने इष्टनाश या अनिष्ट की प्राप्ति से करुण रस की उत्पत्ति मानी है। दस रूपक ग्रंथ है धनंजय का, तो उसमें कहते हैं इष्टनाशादनिष्ट प्राप्तो शोकात्मा करुणो रसः। आचार्यों ने इसे कई रूपों में विभक्त किया है। भरत मुनि इसके तीन भेद स्वीकार करते हैं, धर्मोपदातक, अर्थापचयोद्भव, शोककृत इत्यादि। अग्नि पुराणकार ने चित्त ग्लानिजन्य इसके एक अन्य भेद को भी स्वीकार किया है। करुण रस का स्थायी भाव शोक है। आलंबन विनष्ट व्यक्ति या वस्तु, उद्दीपन उसका शव चित्र गुणादि। अनुभाव देवनिंद है, भूमिपतन है, रोना है, स्तंभ है, प्रलाप है आदि। संचारी भाव है निर्वेद, मोह, अपस्मार, व्याधि, ग्लानि, स्मृति, भ्रम।
तो करुण रस का स्थायी भाव शोक होता है, भवभूति इसको सब रसों का मूल मानते हैं। और करुण रस में क्या होता है? करुण रस में कोई हमेशा के लिए बिछड़ जाता है, किसी की मृत्यु हो जाती है तो वहाँ पे शोक होता है, तो वहाँ पे करुण रस क्या होता है? उत्पन्न होता है। करुण रस में फिर मिलन की संभावना बहुत कम होती है, इसलिए तो ये करुण रस है। इसका उदाहरण देखिए, शोक विकल सब रोवहि रानी, रूप शील बल तेज बखानी, करहि बिलाप अनेक प्रकारा, परहि भूमि तल बारहि बारा। दशरथ के मृत होने पे रानियों का शोक करुण रस की व्यंजना है। जब दशरथ जी की मृत्यु हो जाती है तो तीनों रानियां बहुत रोती हैं, विलाप करती हैं, तो यहाँ पे क्या है? करुण रस है। शोक नामक अस्थायी भाव उनके हृदय में जागृत हुआ है। किसको देख के? दशरथ की मृत्यु को देख के। तो दशरथ आलम्बन विभाव है, आश्रय यहाँ पे रानियाँ हैं क्योंकि रो वही रही हैं। उद्दीपन राजा का रूप है, मृत शरीर है उनका। सील बल तेज वर्णन अनुभाव रोना और विलाप करना, संचारी भाव स्मृति मोह आदि है। अतः यहाँ करुण रस है। तो श्रृंगार देखा, श्रृंगार रस का स्थायी भाव रति है। श्रृंगार रस में प्रेम का वर्णन मिलेगा, उसके दो भेद हैं। फिर करुण रस देखा, उसमें का स्थायी भाव शोक है, इसमें मिलन की कम संभावना रहती है, किसी की मृत्यु है, कोई हमेशा के लिए छोड़ के चला गया है तो करुण रस होता है। हास्य रस में किसी को देख के हंसी आ गई, किसी की बात सुन के हंसी आ गई, किसी के विकृत रूप को देख के हंसी आ गई, उसका स्थायी भाव हास्य है तो वो हास्य रस है। अब आता है हमारा वीर रस। वीर रस तो इसका स्थायी भाव है उत्साह। उत्साह स्थायी भाव से परिपुष्ट यह वीर रस अनेक रूपों में काव्य के अंतर्गत प्रकट होता है। पराक्रम, बल, न्याय, यश आदि इसके कारण बताए गए हैं। आचार्य भानुदत्त परिपूर्णतः प्रकट होने वाले उत्साह या संपूर्ण इंद्रियों के प्रहर्ष को वीर रस कहते हैं। परिपूर्ण उत्साह सर्वेन्द्रियाणा प्रहर्षो वा वीरः। वीर रस का आश्रय उत्तम पात्र होता है। अब ये नहीं कि किसी की भी वीरता का वर्णन कर दे, उसके लिए उत्तम पात्र भी होना चाहिए। आचार्य भरत मुनि ने नाट्यशास्त्र के अंतर्गत इसके तीन भेदों का उल्लेख किया है। वीर रस में जो पात्र है वो कैसा होना चाहिए, भरत मुनि ने तीन भेद बताया है कि वीर तो तीन प्रकार के होते हैं। एक दानवीर होता है, एक धर्मवीर होता है और एक युद्धवीर होता है।
दानवीर का स्थायी भाव है दानोत्साह, धर्मवीर का स्थायी भाव है धर्मोत्साह और युद्धवीर का स्थायी भाव है युद्धोत्साह। आलंबन यहाँ पे शत्रु है जिस पर अधिकार प्राप्त करना है, उसी के लिए तो हमारे मन में वीरता उत्पन्न हो रही है कि उसे हराना है, हरा के हमें विजय प्राप्त करनी है। और उद्दीपन क्या है? उद्दीपन शत्रु का प्रताप है, विस्मय है, शौर्य है, कोलाहल है। अनुभाव है हथियारों का चलाना, नेत्रों का लाल होना, शरीर के रोमों का खड़ा होना आदि। संचारी भाव है मति, गर्व, धृति, प्रहर्ष इत्यादि। उदाहरण देखिए, वीर रस है इसमें पूछा भी जाता है ये कि मैं सत्य कहता हूँ सखे, मैं सत्य कहता हूँ सखे, सुकुमार मत जानो मुझे, यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत सदा मानो मुझे। हे सारथे है द्रोण क्या, आवे स्वयं देवेंद्र भी, वे भी ना जीतेंगे समर में, आज क्या मुझसे कभी। तो यहाँ पे क्या है, वीर रस है, कह रहा है एकदम कॉन्फिडेंस से कि सत्य कहता हूँ सखी, आज मुझे सुकुमार मत समझो, यमराज से भी युद्ध करने के लिए मैं प्रस्तुत हूँ। ठीक, तो यहाँ पे वीर रस है, तो ये ध्यान देना है। यहाँ पे आश्रय अभिमन्यु है और आलंबन द्रोण है और आदि कौरव पक्ष है। यहाँ पे अभिमन्यु है, अभिमन्यु ही कहते हैं अपने सखे से कि सुकुमार मत जानो मुझे, मैं यमराज से भी युद्ध में प्रस्तुत रहूंगा। और हे सारथी, ये द्रोण क्या हैं, स्वयं देवेंद्र देवों के इंद्र भी आ जाएं तो वे भी आज आज मुझसे इस युद्ध में नहीं जीत पाएंगे। तो ये कौन कहता है? अभिमन्यु कहते हैं। तो आश्रय यहाँ पे कौन है? अभिमन्यु है। और आलंबन क्या है? आलंबन द्रोण है, कौरव पक्ष है, ये सब आलंबन है। और अनुभाव क्या है? तो अनुभाव अभिमन्यु के वचन है और संचारी भाव है गर्व, हम, अमर्ष और उत्सुकता। इसके बाद आता है भयानक रस। अब देखेंगे हम भयानक रस को। तो भयानक रस का तो अस्थायी भाव भय ही होता है। भयानक रस की उत्पत्ति भयावह दृश्य को देखने या बलवान व्यक्तियों के अपराध करने से होती है। कोई बहुत बलवान व्यक्ति अपराध कर रहा है तो डर तो लगेगा, वहाँ भय उत्पन्न होगा। भय अस्थायी भाव से पुष्ट रस को ही भयानक रस कहते हैं। पताका पतन, कीर्ति दोष, भयोत्पदा, भयोत्पादक शब्द, युद्ध भूमि, निर्जन स्थान, शत्रु आदि से घिर जाना इसके कारण है। हाथ पैर में कंपन, शरीर में रोमांच, विवर्णता, स्वर परिवर्तन आदि अनुभाव हैं।
स्तंभ, वैवर्ण्य, स्वेद, रोमांच, कंप, त्रास, चपलता आदि भयानक रस के क्या है? संचारी भाव हैं। पहला है व्याधिजन्य, फिर है तो भयानक रस के भी तीन भेद बताए गए हैं। एक व्याधिजन्य है भयानक रस, कृत्रिम, एक अपराधजन्य है और एक वित्राशी तक अनिष्ट की आशंका से उत्पन्न भयानक रस है। उदाहरण देखिए, उदाहरण क्या है? समस्त सर्पों संग श्याम जो कढ़े, कलिंद की नंदनी के सुअंक से। खड़े किनारे जितने मनुष्य थे, सभी महासंकित भीत हो उठे। जब सर्पों के साथ कृष्ण जी सर्पों के ऊपर खड़ा होके वो निकलते हैं, क्या रहता है, कोई समुद्र या नदी रहती है कोई, तो उस नदी में से जब निकलते हैं सर्पों के ऊपर खड़ा होके, बहुत सर्प रहते हैं, तो सारे जो ब्रजवासी हैं वो देख के भयभीत हो जाते हैं, डर लगने लगता है उनको। अब कोई एक सांप को देख लेता है उसकी हालत ख़राब हो जाती है, वहाँ तो कई सांप रहते हैं, तो उन्हीं के ऊपर खड़ा होकर कृष्ण जी निकलते हैं तो सब डर जाते हैं देख के। तो यहाँ पे क्या है, भयानक रस है। यहाँ ब्रजवासी आश्रय है क्योंकि डर उनको लग रहा है। किसको देख के? तो सर्पों से घिरे कृष्ण का दृश्य देख के उनको डर लग रहा है। अनुभाव है भागना, कांपना, भयभीत होना, और संचारी भाव है शंका, आवेग, मोह। तो भयानक रस हमने देखा, भयानक रस का स्थायी भाव है भय। वीर रस का उत्साह है, वीर में वीरता का बढ़ होगा, भयानक में डर लगेगा, भय उत्पन्न होगा। ठीक, अब आता है विभत्स रस। क्या? विभत्स। विभत्स रस को देखेंगे, इसका स्थायी भाव जुगुप्सा होता है। घृणित या घृणोत्पादक पदार्थों के दर्शन या श्रवण से विभत्स रस उत्पन्न होता है। या आप कोई घृणित पदार्थ देख लें, घृणित पदार्थ देख लें तो आपको बहुत डर लगेगा, आ, मतलब डर नहीं लगेगा, घृणा आएगी। या फिर आप कोई सुन ले किसी से, कोई बताने लगे आपको स्टोरी, तो भी आपको घृणा आ जाएगी। बहुत स्टोरी ऐसी होती है जो सुन सुन के बहुत घृणा आ जाता है। ठीक, तो वहाँ क्या है, विभत्स रस है। जैसे छिपकली है, मुझे छिपकली को देख के बहुत घृणा आती है, तो छिपकली क्या है, छिपकली है आलंबन विभाव, और मैं क्या हूँ, आश्रय हूँ। क्यों? क्योंकि उसको देख के मेरे अंदर क्या आ रही है, घृणा आ रही है, तो वो आलंबन है और मैं आश्रय हूँ, क्योंकि घृणा किसके अंदर आ रही है, तो मेरे अंदर आ रही है। ठीक, तो विभत्स भाव में किसी को देख के या किसी की बात सुन के घृणा आती है।
विभाव के रूप में रक्त आदि का निकलना, अनुभाव के रूप में आँख, नाक, कान को बंद करना, जी मचलाना, मुंह विचकाना आदि आते हैं। व्यभिचारी भाव के अंतर्गत व्याधि, मोह, आवेग, अपस्मर, मरण आदि आते हैं। आचार्यों ने इसके दो भेदों का उल्लेख किया है। पहला है क्षोभज शुद्ध और दूसरा है उद्वेगी अशुद्ध। रुधिर आदि से जिसकी उत्पत्ति हो उसे क्षोभज और विष्ठा आदि से जिसकी उत्पत्ति हो विभत्स को उसे उद्वेगी कहा जाता है। उदाहरण देखिए, उदाहरण है रक्त मांस के सड़े पंख से उमड़ रही है महाघोर दुर्गंध, रुद्ध हो उठती श्वास। तैर रहे गले अस्थि खंडसत रुंड मुंडहत, कुत्सित कृमि संकुल करदम में महानाश के। यहाँ आश्रय क्या है? मजदूर हैं। आलंबन क्या है? युद्ध भूमि है। और उद्दीपन क्या है? उद्दीपन सड़ाव है, दुर्गंध है। और अनुभाव क्या है? श्वास का रुद्ध होना। ठीक, तो यहाँ पे क्या है? विभत्स रस है। अब सुन के घृणा आ रहा है इसको। रक्त मांस के सड़े कीचड़ से पूरा उमड़ रहा है, बहुत दुर्गंध आ रही है, ठीक, सांस लिए नहीं बन रही है एकदम। तो यहाँ पे क्या है? विभत्स रस है। घृणा आ रही है ना सुन के, सुन के देख के घृणा आए तो वहाँ विभत्स रस होता है। अब आता है अद्भुत रस। अद्भुत रस का स्थायी भाव होता है आश्चर्य। आश्चर्यजनक पदार्थों के दर्शन से अद्भुत रस उत्पन्न होता है। इसकी उत्पत्ति लोकोत्तर वस्तु या घटना के कारण भी होती है। आचार्य भरत मुनि ने बताया है कि अद्भुत रस की उत्पत्ति दिव्यजनों के दर्शन, अभीष्ट मनोरथ की प्राप्ति, उपवन एवं देव मंदिर में जाने, सभा विमान माया इंद्रजाल की संभावना आदि कारणों से होती है। आचार्य भानुदत्त ने लोकोत्तर घटना तथा विस्मयजनक पदार्थों के अतिरिक्त अत्युक्ति, भ्रमोक्ति, चित्रोक्ति तथा विरोधाभास आदि को अद्भुत रस का कारण माना है। अत्युक्ति, भ्रमोक्ति, चित्रोक्ति, विरोधाभास प्रभृतयो अद्भुता एव। भरत मुनि ने इसको दो भागों में बांटा है। पहला है दिव्य दैवी चमत्कारों से युक्त, दूसरा है आनंदज अप्रत्याशित घटनाओं से उत्पन्न। अस्थायी भाव है विमर्श या आश्चर्य, आलंबन है लौकिक दृश्य या वस्तु, उद्दीपन है आलंबन की विस्मयकारी क्रियाएं आदि।
अनुभाव है नेत्र विस्फरित होना, रोमांच गदगद स्तंभित होना। संचारी भाव है चांचल्य, हर्ष, औत्सुक्य, शंका, वितर्क, स्वेदावेग। तो बताया गया है कि अद्भुत रस में अस्थायी भाव क्या होता है? विस्मय, आश्चर्य होता है। आलंबन क्या होता है? लौकिक दृश्य या कोई वस्तु होती है। उद्दीपन आलंबन की विस्मयकारी क्रियाएं होता है इसमें अद्भुत रस में। ठीक, उदाहरण देखिए, उदाहरण बताया गया है कि इहाँ उहाँ दुई बालक देखा, मति भ्रम मोर कियान विशेखा, तन पुलकित मुख बचन न आवा, नयन मुदि चरणन सिरनावा। यहाँ अस्थायी भाव विस्मय है और आलंबन शिशु है। राम उद्दीपन, आलंबन शिशु राम है और उद्दीपन है यहाँ वहाँ राम के कई रूप को देखना। तो यहाँ वहाँ दुई बालक देखा, मतलब इधर उधर दो ठो बालकों को देख के मति भ्रम मोर की आन बिसेखा, मति भ्रम हो गई। तन पुलकित मुख वचन न आवा, तन तो पूरा एकदम खिला हुआ है, गदगद है, लेकिन मुख से कुछ वचन नहीं निकल रहा है। और नयन मुदि चरणन सिरनावा। तो अनुभाव रोमांच है, स्वरभंग। यहाँ पे कभी कभी वो भी दे देता है भ्रांतिमान, भ्रांतिमान भी यहाँ हो जाएगा और अद्भुत भी हो जाएगा, क्योंकि राम के दो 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 बालक शिशु राम को देख के आश्चर्य भी उत्पन्न हो गया है। यहाँ पे बिल्कुल होगा आश्चर्य उत्पन्न कि ये कैसे हो गया, राम के दो दो रूप कैसे, दो दो बालक कैसे दिख रहे हैं शिशु रूप में। ठीक, तो यहाँ भ्रांतिमान भी होता है और क्या आ, ये भी है, अद्भुत रस भी है। ठीक, अब विकल्प के अनुसार इसको लगाया जाता है। अब इसके बाद आता है रौद्र रस। तो हमने अद्भुत देखा, अद्भुत का स्थायी भाव है आश्चर्य। अब आता है रौद्र रस। तो रौद्र रस को हम देखेंगे अगली क्लास में। इस क्लास में इतना ही, और एक क्लास होगी रस खत्म, तीन वीडियो में रस समाप्त। ठीक, आधा आधा घंटा का तीन वीडियो है छोटा छोटा। तो उम्मीद करते हैं क्लास अच्छी लगी होगी। क्लास अच्छी लगे तो लाइक शेयर कमेंट जरूर करें। चैनल पर नए हो तो सब्सक्राइब कर लीजिए और हमारे टेलीग्राम ग्रुप से जुड़िए, कमेंट में लिंक दिया गया है। धन्यवाद।